हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। बच्चों, शुरू करते हैं आज का अध्याय संज्ञा। तो बच्चों, संज्ञा के बारे में तो आपने पहले कक्षाओं में पढ़ा ही होगा। आइए और पढ़ते हैं इसके बारे में। संसार की प्रत्येक वस्तु का कोई ना कोई नाम अवश्य होता है। नाम ही किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान अथवा भाव की पहचान होती है। व्याकरण में नाम को संज्ञा कहा जाता है। हमारे जीवन में नाम का अत्यधिक महत्व है। हम सभी वस्तुओं अथवा प्राणियों को उनके नाम से जानते हैं। उदाहरण के लिए निम्नलिखित वाक्यों को देखिए। जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे। पंजाब की राजधानी चंडीगढ़ है। कुर्सियाँ, मेज व अलमारी भीतर से लो। श्रद्धा व आस्था के बल पर ही सच्ची भक्ति प्राप्त हो सकती है। तो बच्चों, उपयुक्त वाक्यों में रंगीन छपे शब्द हमें व्यक्ति, वस्तु, भाव या स्थानों के नाम का बोध करा रहे हैं। ये सभी शब्द संज्ञा हैं। एक बात यह भी जानिए, जिन शब्दों से किसी वस्तु, व्यक्ति, स्थान व भाव, दशा आदि का बोध हो, उन्हें संज्ञा कहते हैं। संज्ञा शब्द अलग अलग नामों की ओर संकेत करते हैं, जैसे प्राणी है तो शेर, गाय, भैंस आदि। व्यक्ति अक्षय, स्पर्श, अवि, माधुरी, सपना, शिखा, मंगल, दीपिका आदि। वस्तु, टेलीविज़न, विमान, रेलगाड़ी, कुर्सी, पुस्तक आदि। भाव, प्रेम, खुशी, विश्वास, शत्रुता, प्रसन्नता आदि। स्थान, दिल्ली, बेंगलुरु, मुंबई, पटना आदि। आइए जानते हैं संज्ञा के भेद। बच्चों, संज्ञा को निम्नलिखित भेदों में बांटा जाता है। पहला है व्यक्तिवाचक संज्ञा। जिन संज्ञा शब्दों से किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम का बोध हो, उन्हें व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे राणा प्रताप के घोड़े का नाम चेतक था, कृष्ण और सुदामा सच्चे मित्र थे, बिरला मंदिर दिल्ली में है। तो बच्चों, उपयुक्त वाक्यों में राणा प्रताप, कृष्ण, सुदामा व्यक्तियों के नाम है, चेतक के घोड़े का नाम है, बिरला मंदिर व दिल्ली स्थान के नाम है। तो ये लोग एक विशेष नाम की ओर संकेत कर रहे हैं, इसलिए ये व्यक्तिवाचक संज्ञा है। अगला है जातिवाचक संज्ञा। जिस संज्ञा शब्द से किसी प्राणी, वस्तु या स्थान की संपूर्ण यानी पूरी जाति का बोध हो, उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे महिला ने सब्जी वाले से ताज़ी सब्जियां खरीदी, विद्यालय बंद हो चुका है, डॉक्टर को जल्दी बुलाओ। तो ये प्रयुक्त वाक्यों में रंगीन छपे शब्द महिला, सब्जी वाला, सब्जियां, विद्यालय, डॉक्टर शब्द किसी विशेष वस्तु, प्राणी या स्थान का बोध न कराकर उनकी पूरी संपूर्ण जाति का बोध करा रहे हैं।
तीसरा है भाववाचक संज्ञा। जिन संज्ञा शब्दों से किसी वस्तु या व्यक्ति के गुण, दोष, भाव, अवस्था व कर्म आदि भावों का बोध हो, वे भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं। जैसे पार्क में हमेशा हरियाली रहती है, जून के महीने में सबसे अधिक गर्मी होती है, गांधी जी अहिंसा के पुजारी थे। उपर्युक्त रंगीन शब्द किसी न किसी भाव यानी भावना, गुण, दोष आदि का बोध कराते हैं तथा इन सबको स्थूल रूप में ना तो देखा जा सकता है ना छुआ जा सकता है, बल्कि केवल महसूस किया जा सकता है। अतः ये सभी भाववाचक संज्ञाएं हैं। आइए बच्चों पढ़ते हैं भाववाचक संज्ञा का जातिवाचक संज्ञा के रूप में प्रयोग कैसे होता है। जातिवाचक यानी व्यक्तिवाचक संज्ञा का प्रयोग सदैव किसी एक विशेष प्राणी, वस्तु या स्थान के लिए होता है, किंतु जब उसकी विशेषताओं के आधार पर एक संपूर्ण वर्ग की ओर संकेत किया जाता है तो वह व्यक्तिवाचक संज्ञा जातिवाचक बन जाती है। जैसे जयचंदों ने हमारे देश को बहुत हानि पहुंचाई है। प्राचीन युग में घर घर में सीता एवं सावित्री थी। उपर्युक्त उदाहरणों में जयचंद, सीता एवं सावित्री का प्रयोग व्यक्तिवाचक संज्ञा के रूप में नहीं हुआ है। यहाँ जयचंद का अर्थ कोई विशेष व्यक्ति नहीं, वरन देशद्रोही है। इसी प्रकार सीता का अर्थ जनक की पुत्री तथा सावित्री का अर्थ सत्यवान की पत्नी नहीं है, वरन इन दोनों का अर्थ पवित्रता स्त्री है। इस आधार इस प्रकार इनका प्रयोग क्रमशः देशद्रोहियों अथवा पतिव्रता स्त्रियों के लिए हुआ है। अर्थात इन व्यक्तिवाचक संज्ञाओं के प्रयोग से एक संपूर्ण वर्ग की ओर संकेत किया गया है। आगे है जातिवाचक संज्ञा का व्यक्तिवाचक संज्ञा के रूप में प्रयोग। यानी बच्चों, इसी प्रकार जातिवाचक संज्ञा का प्रयोग किसी प्राणी की संपूर्ण जाति का बोध कराने के लिए होता है, किंतु कभी-कभी कुछ जातिवाचक संज्ञाओं को किसी विशेष व्यक्ति के लिए प्रयोग किया जाता है। जैसे कि पंडित जी बच्चों को बहुत प्यार करते थे, शिवरात्रि के दिन महादेव पर जल चढ़ाते हैं। उपर्युक्त उदाहरणों में पंडित जी का तात्पर्य सभी पंडितों से नहीं, वरन जवाहरलाल नेहरू से है। इसी प्रकार महादेव का अर्थ सभी महान देवों से नहीं, वरन शिव से है। इस प्रकार जातिवाचक संज्ञा पंडित जी महादेव का प्रयोग व्यक्तिवाचक संज्ञा जवाहरलाल नेहरू तथा शिव के रूप में हुआ है। इसलिए कभी-कभी बच्चों जातिवाचक संज्ञा लगता है कि वो व्यक्तिवाचक है, लेकिन वो व्यक्तिवाचक नहीं होती, वो पूरे संपूर्ण जाति की ओर संकेत करती है या फिर पूरी जाति की ओर संकेत ना करके एक व्यक्तिवाचक की ओर संकेत करती है। संज्ञा के अन्य भेद जानते हैं।
कुछ विद्वान अंग्रेज़ी व्याकरण के प्रभाव के कारण संज्ञा को दो और निम्नलिखित भेदों में विभाजित करते हैं। एक समुदायवाचक या समूहवाचक संज्ञा और दूसरा द्रव्यवाचक संज्ञा। आइए जानते हैं पहला समुदायवाचक संज्ञा। जिस संज्ञा शब्द से किसी प्राणी, वस्तु या स्थान के समूह का बोध हो, उसे समुदायवाचक या समूहवाचक संज्ञा कहते हैं, जैसे पुस्तकालय, कक्षा, सेना, झुंड, दल, गुच्छा, परिवार आदि। ऐसे ही उपर्युक्त उदाहरणों से पुस्तकालय अनेक पुस्तकों का संग्रह है, कक्षा बहुत से विद्यार्थियों का समूह है, सेना अनेक सैनिकों का समूह है, हाथियों के झुंड में कई हाथी होते हैं, सभा अनेक व्यक्तियों का समूह है, दल में बहुत से लोग होते हैं, ये सभी समूह के द्योतक हैं। अतः ये समुदायवाचक या समूहवाचक संज्ञा है। समूह यानी बहुत सारे लोग जब इकट्ठे होते हैं या बहुत सारे जानवर इकट्ठे होते हैं तो उनके झुंड को उन्हें समूह कहा जाता है। आगे है द्रव्यवाचक संज्ञा, जिस संज्ञा शब्द से किसी धातु, द्रव्य अथवा पदार्थ का बोध होता है उसे द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं, जैसे घी, तेल, सोना, चांदी, पीतल, चावल, कोयला, नमक, लोहा आदि। उपर्युक्त उदाहरणों में घी, तेल द्रव्य है यानी तरल पदार्थ है, सोना, चांदी, पीतल धातु है, ठोस है, चावल, कोयला, नमक, लोहा पदार्थ है, इन्हें नापा या तोला जा सकता है, गिना नहीं जा सकता तथा इनके अन्य वस्तुएँ भी बनाई जा सकती हैं, अतः इन्हें द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। हिंदी के अनेक वैयाकरण समूहवाचक संज्ञा तथा द्रव्यवाचक संज्ञा को जातिवाचक संज्ञा के ही उपभेद मानते हैं। आगे है भाववाचक संज्ञाओं की रचना। तो बच्चों, भाववाचक संज्ञा दो प्रकार की होती है। कुछ अपने मूल रूप में ही भाववाचक होती है, जैसे सत्य, क्षमा, सुख, दुख, अपमान आदि। कुछ अन्य शब्दों से बनाई जाती है, जैसे कायर से कायरता, हंसना से हंसाई। तो आइए भाववाचक संज्ञाएँ निम्नलिखित प्रकार से बनाई जाती हैं, कैसे ये जानते हैं। तो पहला जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा बनाना। देव एक जातिवाचक संज्ञा है और देवत्व भाववाचक संज्ञा। शिशु शैशव, सती सतीत्व, गवाह गवाही, वीर वीरता, भातृ भातृत्व। सर्वनाम शब्दों से भाववाचक संज्ञा कैसे बनती है? जैसे सर्वनाम है निज और उसका निजता भाववाचक संज्ञा, अपना अपनत्व, सर्व सर्वत्व, पराया परायापन।
विशेषणों से भाववाचक संज्ञा बनती है कम कमी, धार्मिक धार्मिकता, मूर्ख मूर्खता, लोभी लोभ, गर्म गर्मी, महान महानता। क्रियाओं से भाववाचक संज्ञा कैसे बनती है? लड़ना लड़ाई, लिखना लिखाई, बहना बहाव, सजाना सजावट, दिखाना दिखावा, कमाना कमाई, जगाना जागरण, उलझना उलझन, हंसना हँसी, मुस्कुराना मुस्कुराहट। और आखिरी है अवयव से भाववाचक संज्ञा। नीचे निचाई, भीतर भीतरी, समीप समीप्य, शाबाश शाबाशी। तो बच्चों, इस प्रकार हम भाववाचक संज्ञाओं को अलग अलग संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, किराए और अवयव से बदलते हैं। तो आपने सीखा किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के तीन भेद होते हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। जो संज्ञा शब्द किसी विशेष वस्तु, व्यक्ति, स्थान या प्राणी के नाम का बोध कराते हैं, उन्हें व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जो संज्ञा शब्द किसी जाति का बोध कराते हैं, उन्हें जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जिन संज्ञा शब्दों से किसी व्यक्ति अथवा वस्तु के गुण, दोष, अवस्था आदि का बोध होता है, वे भाववाचक संज्ञाएँ कहलाते हैं। जो संज्ञा शब्द किसी समुदाय या समूह का बोध कराते हैं, वे समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। किसी पदार्थ अथवा द्रव्य का बोध कराने वाले शब्दों को द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। तो आशा करती हूँ कि आपको यह अध्याय समझ आ गया होगा। इसका अभ्यास आप स्वयं कीजिएगा।